ये हैं लक्ष्मी मीडिया वेंचर्स और आप देख रहे हैं वोईस टीवी खबर सबसिते नमस्कार मैं हूँ आपके साथ कोमल गुपता वोईस टीवी पर आपका स्वागत है अग्यात नवजात बच्चे का शव नाले में पढ़ा देख एकत्रित हुई काफी भीड बता दें फिरोजबाद के थाना दक्षड छेत्र हिमायूपुर उमा ग्लास फैक्टरी के पास किये घटना है फिलहाल नहीं हो सकी है अभी शव की सिनाक्त और पुलिस पहुँची है म रोजबाद आना दक्षड छेत्र हिमायूपुर उमा ग्लास फैक्टरी के पास अग्यात बच्चे का शव नाले में पढ़ा मिलने से वहाँ संसनी फैल गई बता दें मौके पर नाले के किनारे काफी संख्या में लोगों की भीडे कत्रित हो गई और छेत्री लोगों ने ब की मौके पर पुलिस आ गई है ये तो जिला स्पताल में जाने के बाद ही पता चल पाएगा फिरोजबास से शेखर यादव की रिपोर्ट जैसे ही मिली किसी सेट्री लोगों न मुझे दी तो मैंनेमान ले करा दिया पूरी पुलिस वाकी टीमाईगी है अब जो क्या इस माम बे हो क्या इस मामिले में बच्चा कैश से क्या निकलता है दिसकी पुलिस वाक कु रिजयाज करेंगी और जो गईगों अभी कोई मालूम निपड़ पारा है क्योंकि बच्चे नेकर अब जे तो मेडिकल मुई आदार बदा पाएंगे अम लोग तो बच्चे आएं जे तोटा तो लेकिन अभी कोई उम्र पाई करता है अभी किसी बच्चे राग्या सब इसमें नालें पड़ा हुआ है हमाईपूर नालें है तो फाना दस्रम है लगता है तो यह सुचना सचिन सनोप राजी दिचित नवासी हुमाईपूर नदी है यह पर आकर देखा तो क्या मिला आपको सब पड़ा हुआ बच्चे नाले में किस प्रकास समय हो और लगबग किना बच्चे यह साम पड़ाया कोई दो फिट के सोटा बच्चे यह मैं तो मर्थ प्रह नहीं की जा सकती बना देगे लगता हुआ है कबड़े में अब जेक रहे हैं तरोगाजी आगे मोकर पर आगे किस तरी कारवें कि जा रही है अब आपसे कारवें तरोगाजी आगे चोगें चारव मोकर पर आए